हेलो दोस्तों, तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, इसके पहले लेक्चर में हमने आपको कंटिन्यूटी ऑफ फंक्शन के बारे में बताया था, बाउंडेड फंक्शन के बारे में बताया था कि आखिर फंक्शन कंटिन्यूअस कब होगा। तो दोस्तों हमने आपको बताया था कि जब किसी फंक्शन, जैसे आपको दिया गया है एफ ऑफ एक्स कोई फंक्शन है, ये कंटिन्यूअस कब कहलाएगा, continuous at x is equal to a, ये कब कहलाएगा, जब x is equal to a, जब left hand limit at x is equal to a, ठीक है, बराबर हो right hand limit at x is equal to a और ये बराबर हो एफ ऑफ ए के, तब ये फंक्शन हमारा कंटिन्यूअस कहलाएगा। लेकिन अगर इन तीनों में से एक भी कंडीशन फेल हुई तो फंक्शन हमारा डिसकंटिन्यूअस कहलाएगा। क्या फंक्शन हमारा डिसकंटिन्यूअस कहलाएगा अगर इन तीनों में से कोई कंडीशन फेल हो गई तो, ठीक है। अब जैसे limit left hand limit right hand limit के बराबर ना आए अगर, तो वो डिसकंटिन्यूअस कहलाएगा। ये दोनों बराबर आ गए लेकिन एफ ऑफ ए के बराबर नहीं आया, फिर भी डिसकंटिन्यूअस कहलाएगा। तो कई तरह के डिसकंटिन्यूअस इसमें होते हैं, कई तरह की डिसकंटिन्यूटी यहाँ पर बनती है। तो उसी को हम साथ में लेते हुए चलते हैं। अब डिसकंटिन्यूटी के टाइप्स के बारे में बात करते हैं कि आखिर ये डिसकंटिन्यूटी कितने तरह की हो सकती है। चलिए बात करते हैं। देखिए यहाँ पर आपको हमने चार टाइप्स बताए हैं डिसकंटिन्यूटी के, ठीक है। पहला है ऑर्डिनरी डिसकंटिन्यूटी, दूसरा है डिसकंटिन्यूटी ऑफ सेकंड काइंड, तीसरा है मिक्स्ड डिसकंटिन्यूटी और चौथा है रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी, ठीक है। पहले को हम बोलते हैं discontinuity of first kind, discontinuity of second kind, discontinuity of third kind और डिसकंटिन्यूटी ऑफ फोर्थ काइंड, ठीक है। इन चारों को ये भी नाम, ये नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। आपसे अगर पूछता है डिसकंटिन्यूटी ऑफ फोर्थ काइंड तो आप समझ जाइए कि वो रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी के बारे में बात कर रहा है। चलिए अब देखते हैं कि चारों आखिर होते क्या हैं। देखिए जो डिसकंटिन्यूटी ऑफ फर्स्ट काइंड होता है, अगर लेफ्ट हैंड लिमिट बराबर नॉट राइट हैंड लिमिट हो, देखिए जब लेफ्ट लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट एक दूसरे के बराबर ही ना आए तो जो डिसकंटिन्यूटी बनती है उसको हम डिसकंटिन्यूटी ऑफ फर्स्ट काइंड बोलते हैं या फिर ऑर्डिनरी डिसकंटिन्यूटी के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। मतलब लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट ना आए, देखिए जब लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट ना आए, ये कंडीशन ना बने, तो इसको बोल देते हैं डिसकंटिन्यूटी ऑफ फर्स्ट काइंड। अब डिसकंटिन्यूटी ऑफ सेकंड काइंड क्या होती है, देखिए हमने आपको कंटिन्यूअस होने का एक कंडीशन और बताया था कि ये क्या होना चाहिए, फाइनाइट होना चाहिए। क्या फाइनाइट होना चाहिए, ये फाइनाइट होना चाहिए, दोनों को दोनों फाइनाइट होना चाहिए। तो जो डिसकंटिन्यूटी ऑफ सेकंड काइंड है ये इसी फाइनाइट और इनफाइनाइट पर डिपेंडेड है। क्या है कि जब लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों का दोनों क्या आए, फाइनाइट ना आए, क्या आए, is not finite, is not finite, मतलब कि फाइनाइट ना आए तो वो कंटिन्यूअस नहीं होगा। तो इस इस डिसकंटिन्यूटी को हम डिसकंटिन्यूटी ऑफ सेकंड काइंड बोलते हैं, ठीक है। दोनों को दोनों, दोनों को दोनों, सॉरी, दोनों के दोनों इनफाइनाइट आए, इनफाइनाइट आए या ना आए, लेकिन फाइनाइट ना आए, ठीक है। हो सकता है कि वो बाउंडेड हो, इसके इसके बीच में आए, लेकिन कुछ पता ना हो, तो उसको हम बोल देते हैं डिसकंटिन्यूटी ऑफ सेकंड काइंड, कि मतलब दोनों हमारा फाइनाइट नंबर ना आए, ठीक है, लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट फाइनाइट ना आए। अब जो मिक्स्ड डिसकंटिन्यूटी होती है, अब वो क्या होती है, चलिए उसके बारे में चर्चा करते हैं। तो मिक्स्ड डिसकंटिन्यूटी में क्या होता है कि आपका left hand limit and right hand limit, दो लिमिट होता है, ठीक। हो सकता है कि ये वाला, हो सकता है ये वाला फाइनाइट ना आए, या फिर हो सकता है कि ये वाला फाइनाइट ना आए। दोनों में से अगर एक कोई फाइनाइट नहीं आ रहा है तो वो जो हो जाएगा मिक्स्ड डिसकंटिन्यूटी हो जाएगी। मतलब एक फाइनाइट आ रहा हो और दूसरा इनफाइनाइट या फिर कुछ और आ रहा हो, मतलब एक फाइनाइट आ रहा हो और दूसरा इनफाइनाइट आ रहा हो, तो वो हमारा हो जाएगा मिक्स्ड डिसकंटिन्यूटी, ठीक है, डिसकंटिन्यूटी ऑफ थर्ड काइंड, ठीक है। तो आपको तीनों समझ में आ गया होगा। फिर से बता देते हैं मिक्स्ड डिसकंटिन्यूटी कि अगर आपका जो दोनों आता है, मान लेते हैं कि ये फाइनाइट आ गया लेकिन ये इनफाइनाइट आया, ये फाइनाइट नहीं आया, तो ये हो जाएगा हमारा मिक्स्ड डिसकंटिन्यूटी। या फिर ये फाइनाइट आ जाए और ये फाइनाइट ना आए, तो ये हमारा मिक्स्ड डिसकंटिन्यूटी हो जाता है। अब जो चौथा है रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी, तो इसलिए इसके बारे में समझ लेते हैं। ये जो होता है, आपको हम सबसे सिंपल चीज़ बताएं। देखिए यहाँ पर left hand limit x equal to zero मान लेते हैं, ये दोनों कंडीशन फॉलो होती हैं, ये फाइनाइट यूनिक आ गया, फाइनाइट यूनिक आ गया और बराबर भी हो गए। लेकिन अगर ये इसके बराबर ना हो, मतलब एफ ऑफ ए के बराबर ना हो, अगर मतलब ये दोनों बराबर आ जाएं, फाइनाइट भी आ जाएं, मतलब लिमिट एग्जिस्ट करे दोनों का, ठीक है, लिमिट एग्जिस्ट करे अगर फंक्शन का, लेकिन एफ ऑफ ए के बराबर ना आए, तो उसको हम बोल देते हैं क्या, रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी। क्या, रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी इसको हम बोलते हैं। अब ला, अब आप लोगों की बात दिमाग में एक बात और आती होगी कि आखिर इस टाइप्स पे क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चन सिंपल से बनते हैं इस पर कि क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा, आपको एक फंक्शन दे देगा और बोलेगा कि पता कीजिए कि ये डिसकंटिन्यूटी ऑफ किस किस तरह का डिसकंटिन्यूटी है, ये फर्स्ट ऑर्डिनरी डिसकंटिन्यूटी है, डिसकंटिन्यूटी ऑफ सेकंड काइंड है, मिक्स्ड डिसकंटिन्यूटी है, या फिर रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी है। तो आपको यही बताना रहता है कि ये किस तरह का डिसकंटिन्यूटी डिसकंटिन्यूअस फंक्शन है। तो चलिए अब एक दो क्वेश्चन लेते हैं, दो तीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेते हैं और आपको बताते हैं कि आपको और भी अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा डिसकंटिन्यूटी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जैसे आपके सामने पहला क्वेश्चन है f of x equal to e की पावर वन अपॉन एक्स, और पूछ रहा है कि ये किस तरह का डिसकंटिन्यूअस फंक्शन है, ठीक है, ये किस तरह का डिसकंटिन्यूअस फंक्शन है। तो देखिए हमको यहाँ पर ये नहीं दिया गया है कि हमको किस पर इसका डिसकंटिन्यूअस किस पर हमको निकालना है। तो अगर कुछ ना दिया रहे तो आप तुरंत के तुरंत जीरो मान लें, क्या at x equal to zero मान लें। तो जब हम x at x equal to zero मान लेते हैं तो एफ ऑफ जीरो की वैल्यू हम निकाल लेते हैं तुरंत। एफ ऑफ जीरो की वैल्यू क्या आ जाएगी, एफ ऑफ जीरो की वैल्यू आ जाएगी हमारी ई की पावर क्या, एफ ऑफ जीरो की वैल्यू क्या आ जाएगी, ई की पावर वन अपान जीरो या ई की पावर इन्फिनिटी, ठीक है। मान लेते हैं हमारा एफ ऑफ जीरो की वैल्यू ये आ गई। अब हम निकालेंगे लेफ्ट हैंड लिमिट और निकालेंगे राइट हैंड लिमिट, ठीक है, और देखेंगे कि हमारा यही आता है कि नहीं। लेफ्ट हैंड लिमिट में हमने आपको बताया था क्या होता है, limit h tends to zero F of zero minus h, और ये होता है limit h tends to zero f of zero plus h, ठीक है। रख देते हैं सिंपल सा, क्या हो जाएगा limit h tends to zero f of, oh sorry sorry सीधा सीधा हम रख देते हैं, ये क्या हो जाएगा माइनस एच हो जाएगा, यानी ई की power minus one upon h. ये क्या हो जाएगा limit h tends to zero e की पावर वन अपान एच हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर पॉजिटिव है। तो देखिए यहाँ पर one upon h minus one upon h हुआ और यहाँ पर वन अपान एच हुआ, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, limit h tends to zero one upon e की पावर वन अपान एच, और ये हो जाएगा limit h tends to zero, दिख रहा है कि नहीं आपको, नहीं दिख रहा, h tends to zero e की पावर वन अपान एच, ठीक है। इतनी चीज समझ में आई। अब देखिए अगर हम यहाँ पर जीरो लगा देंगे, एच के स्थान पर जीरो रख देंगे तो क्या हो जाएगा, वन अपान ई की पावर इन्फिनिटी, यानी इन्फिनिटी जीरो हो जाएगा, ये नीचे इन्फिनिटी है यानी कि जीरो हो जाएगा, और यहाँ पर ई की पावर वन अपान इन्फिनिटी यानी कि इन्फिनिटी आ गई। देखिए आपका एक फाइनाइट तो आया है, ये फाइनाइट है जीरो है, लेकिन ये इनफाइनाइट आ गया है, यानी ये किस तरह का डिसकंटिन्यूअस होगा। अब यहाँ पर एफ ऑफ की मतलब यहाँ पर इसका कोई मान ही नहीं है कि एफ ऑफ से कंपेयर करने की कोई, क्योंकि ये दोनों एक फाइनाइट आ रहा है एक इनफाइनाइट आ रहा है। तो चलिए देखते हैं किस तरह का डिसकंटिन्यूअस है। आपको हम चार तरह का डिसकंटिन्यूअस बताए थे। देखिए एक तो फाइनाइट आ रहा है लेकिन दूसरा फाइनाइट नहीं आ रहा, तो ये हमारा मिक्स्ड डिसकंटिन्यूटी हो जाएगा। हमने यहाँ पर आपको बताया था अगर एक फाइनाइट आए और दूसरा इनफाइनाइट आए तो हमारा मिक्स्ड डिसकंटिन्यूअस होता है। अब वो चाहे ये वाला फाइनाइट है, चाहे ये वाला फाइनाइट है, चाहे ये वाला इनफाइनाइट है, चाहे ये वाला इनफाइनाइट है, ठीक है, एक होना चाहिए, एक इनफाइनाइट होना चाहिए, तो हमारा मिक्स्ड डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा राइट हैंड लिमिट जो है वो इनफाइनाइट आ गया और लेफ्ट हैंड लिमिट फाइनाइट आ गया, यानी ये हमारा क्या होगा, mixed discontinuous, mixed discontinuous function, ठीक है, समझ में आ गई बात। चलिए दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने कुछ इस प्रकार से, क्वेश्चन क्या है कि f of x equal to x tan inverse one upon x जब एक्स बराबर नॉट जीरो हो और वन जब एक्स बराबर जीरो हो, यानी कि एफ ऑफ जीरो की वैल्यू क्या है, वन है, यहाँ पर दिया गया है। चलिए अब हम एक जगह पर लेफ्ट हैंड लिमिट निकालते हैं और दूसरा राइट हैंड लिमिट निकालते हैं, ठीक है। लेफ्ट हैंड लिमिट क्या हो जाएगा, limit h tends to zero f of zero minus h, ये हो जाएगा limit h tends to zero f of zero plus h हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए जीरो माइनस एच है यहाँ पर, यहाँ पर जीरो प्लस एच है, तो हम रख देते हैं यहाँ पर माइनस एच रहेगा, तो रखेंगे तो क्या आएगा, limit h tends to zero, ये हो जाएगा minus h tan inverse minus one upon h, ये हो जाएगा। और यहाँ पर limit h tends to zero H tan inverse one upon h. दो चीजें आपको समझ में आई, ये दोनों लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए अब हम यहाँ पर सीधा सीधा एच की वैल्यू रख देंगे। क्या रख देंगे, एच की वैल्यू। तो देखिए यहाँ पर एच की वैल्यू रखेंगे तो ये हमारा जीरो आ जाएगा। क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। यहाँ पर एच जीरो रखेंगे तो ये पूरा का पूरा जीरो हो जाएगा, और यहाँ पर एच इक्वल टू जीरो रखेंगे तो ये पूरा का पूरा जीरो आ जाएगा। मतलब left hand limit is equal to right hand limit, ठीक है, जीरो जीरो आ रहा है। लेकिन आप लोग देखिए एफ ऑफ जीरो की वैल्यू जीरो नहीं आई है, ये फाइनाइट भी है, यूनिक भी है, फाइनाइट भी है, यूनिक भी है, बराबर भी है, मतलब लिमिट एग्जिस्ट भी कर रहा है, लेकिन एफ ऑफ जीरो की वैल्यू वन आई है। मतलब कि left hand limit is equal to right hand limit बराबर नॉट एफ ऑफ ए। अब ये कंडीशन आप लोग देख सकते हैं कि ये रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी में आपको मिलेगी। आप लोग देख सकते हैं रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी में क्या होता है कि left hand limit right hand limit के बराबर हो और लिमिट एग्जिस्ट भी करे, मतलब फाइनाइट भी आए लेकिन इसके बराबर ना हो। तो ये हमारा किस टाइप का डिसकंटिन्यूटी हो जाएगा, तो ये हमारा हो जाएगा डिसकंटिन्यूटी ऑफ फोर्थ काइंड, यानी कि रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी। तो आशा करते हैं कि आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो इसी के साथ हमारा continuity of function of one variable chapter खत्म हुआ और नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे डिफरेंशिएबिलिटी ऑफ अ फंक्शन के बारे में। तब तक के लिए जय हिंद, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में।